नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। Straightzero में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बहुत हो गया, बहुत कर लिया सरकार का जुम्मा, बहुत मान ली सरकार की बात। दोस्तों अब हक की बात है, अब हमें हक अगर प्यार से नहीं मिल रहा तो अब हमें हक छीनना पड़ेगा दोस्तों। हाँ जी, सरकार से हमें अपना अधिकार, अपना हक हमें छीनना पड़ेगा। पूरे देश भर में, पूरे भारतवर्ष में अपने ssc और रेलवे के जो स्टूडेंट हैं वो अपनी मांग पर लगातार डटे हुए हैं, लगातार अपनी मांग कर रहे हैं। दोस्तों इसी बीच में एक नई खबर आती है कि madhya pradesh की कैपिटल भोपाल में बच्चों ने इसी प्रकार का एक प्रोटेस्ट किया, तब वहाँ पे हमारे madhya pradesh के प्रिय सबके दुलारे मुख्यमंत्री जी श्री शिवराज सिंह चौहान उर्फ मामा जी ने वहाँ पर बच्चों के ऊपर लाठीचार्ज करवा दिया। समझ रहे हैं दोस्तों आप, यानी अगर बच्चे अपना अधिकार मांगें, अगर बच्चे अपना सरकार से हक मांगें, कोई खैरात नहीं मांग रहे हैं बच्चे, कोई सरकार से ऐसी चीज़ नहीं मांग रहे हैं जो सरकार दे ना पाए, तो सरकार बच्चों के ऊपर लाठीचार्ज कर देती है। दोस्तों ये अब तानाशाही पर उतर आए हैं। बीजेपी जो है दोस्तों, मैं अब ओपनली यहाँ पे बोलूँगा, भारतीय जनता पार्टी केवल और केवल धर्म के नाम पर जिस तरीके से सियासत कर रही है, लोगों को झुंझुना दे करके लोगों को सांत्वना दे रही है, लोगों के पर्टिकुलर उसके विश्वास को जिस तरीके से उनने खंगाल के तोड़ा है, जिस तरीके से विश्वास को कमज़ोर किया है दोस्तों, वो आज हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि पूरे देश में एक ट्रेंड यहाँ पे हमने चलाया था for hashtag speech speak up for SSC railway student, hashtag speak up for SSC student railway. उसी को ट्रेंड आपको कंटिन्यू रखना है दोस्तों, चाहे वो आपका ट्विटर प्लेटफॉर्म हो, इंस्टाग्राम हो, व्हाट्सअप हो, जो भी आपका जो आप प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं सोशल मीडिया, आप उसमें इसका ज़रूर यूज़ करें। दोस्तों madhya pradesh में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिस्टम रहा है पहले से ही, और अब तो और ज़्यादा यहाँ पे धीरे-धीरे बढ़ रहा है। दोस्तों इससे पहले जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, कमलनाथ जी, उनने काफ़ी हद तक यहाँ पे सुधार लाने की कोशिश की, लेकिन चूंकि उनकी पंद्रह महीने में ही सरकार यहाँ पे गिर गई, वो ज़्यादातर दिन तक काम नहीं कर सके। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अगर आप मामा जी भी आते हैं तो उनका भी ये दायित्व तो बनता है, उनका एक कर्तव्य बनता है कि बच्चों की भावना, बच्चों के जो मेहनत करी है बच्चों ने सालों साल, उसका आप ध्यान रखें। दोस्तों madhya pradesh में जो पुलिस सर्विसेज, जो कांस्टेबल की, की जॉब है, वो यहाँ पे तीन साल से नहीं आई है, और जैसे तैसे अभी जेल प्रहरी की कुछ यहाँ पे वैकेंसीज आई हैं, जिसमें दोस्तों केवल दो सौ बयासी वैकेंसी हैं दोस्तों, दो सौ टू एट्टी टू वैकेंसी हैं दोस्तों। अब इतनी वैकेंसी में दोस्तों फॉर्म डल जाते हैं डेढ़ से दो लाख और यहाँ तक कि पाँच छः, पाँच से दस लाख तक के बीच में, अगर मेरा आंकड़ा ठीक ठाक है। तो बताइए आप, इतनी छोटी सी वैकेंसीज में इतने सारे बच्चे वहाँ पे फॉर्म भरते हैं, तो क्या किस तरीके से यहाँ पे वो रोज़गार देंगे? केवल और केवल बीजेपी की एक एक रणनीति रही है, एक नीति रही है कि लोगों को हम धर्म के नाम पर शांतता दें, धर्म के नाम पर उन्हें एकजुट करें, अपना वोट बैंक बनाएं, उन्हें दूर रखें हम एजुकेशन से, उन्हें दूर रखें हम शिक्षा से, उन्हें दूर रखें हम उनकी बेसिक नीड से। केवल और केवल धर्म के नाम पर एक ऐसी आर्मी तैयार हो रही है दोस्तों, जिसे हम सिंपल भाषा में आप सभी जानते होंगे अंधभक्त कहते हैं, जिन्हें हम साधारण रूप से एक ऐसा व्यक्ति कहते हैं जिसको कोई मतलब नहीं है दुनिया से, ना अच्छे पॉइंट ना नेगेटिव पॉइंट, ना सरकार की खामियों से ना सरकार की अच्छाई से। उन्हें केवल बात है लोगों की, सरकार की, केवल और केवल जो एक मानसिकता है उससे। यानी एक जो ट्रेंड चल रहा है कि तुम देशभक्त हो या तुम देशभक्त नहीं हो, मैं राष्ट्रवादी हूँ तुम राष्ट्रवादी नहीं हो, कौन क्या है दोस्तों? किसी व्यक्ति को अगर दो वक्त की रोटी मिल जाती है, दो वक्त का खाना मिल जाता है दोस्तों, सबसे बड़ी राष्ट्रवादिता और सबसे बड़ी देशभक्ति वही कहलाती है जो मजदूर, जो गरीब लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, जो बेबस लोग हैं, उनको आप दो वक्त का खाना दीजिए, उनको आप एजुकेशन दीजिए, उनको आप नौकरी दीजिए, तभी आप जाके आपकी जो साकारता है, आपकी जो नीति है, आपकी जो रणनीति है, वो आपकी तभी सफल यहाँ पे हो पाएगी। दोस्तों काफ़ी यहाँ पे निंदनीय न्यूज़ है, काफ़ी यहाँ पे madhya pradesh के लिए एक तार तार करने वाली न्यूज़ है कि बच्चों ने अपने राइट्स के लिए, अपने अधिकार के लिए एक प्रोटेस्ट उठाया, थोड़ा सा थोड़ा सा एक आंदोलन किया, तभी madhya pradesh की गवर्नमेंट ने लगातार बच्चों के ऊपर लाठीचार्ज किए, बच्चों को इंजरी भी हुई कई प्रकार से। तो इस प्रकार से जो पुलिस का खौफ है बच्चों के अंदर और सरकार का जो एक तानाशाही रवैया है वो हमें देखने को लगातार मिल रहा है। दोस्तों आशा करता हूं आप इसे ज़रूर समझे होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को दोस्तों शेयर करें और लोगों को अवेयर करें कि भैया ट्रेंड कराएं आप। Hashtag speak up for S S C railway student. Thank you.